Hello friends, welcome back to our YouTube channel. So guys, बड़े दिन के बाद आपको स्टडी पे वीडियो मिल रही है। कल रात को आपको मिली थी फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट की इकोनॉमिक्स पर। पर जो आज का लेक्चर है हमारा वो है हमारा MCQs on climate of India for JKSSB exam finance account sub inspector. ये कोई कोई भी आपका एग्जाम का सिलेबस है उसमें अगर climate of india topic है तो आप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी। सारे क्वेश्चन ये प्रीवियस ईयर्स आज क्वेश्चन हैं, तो इसमें हम कुछ क्वेश्चन डिस्कशन करने वाले हैं। ये हमारा पार्ट वन है और सेकंड पार्ट भी आपका जल्दी ही आपको मिल जाएगा। और आज भी आपको हमारा एक पार्ट मिलेगा हिस्ट्री ऑफ जे एंड के पर, उसका पार्ट सेकंड होगा, क्योंकि हमने सोचा अल्टरनेटली डे पे ये टॉपिक लिया जाए, दो दो टॉपिक को कवर किया जाए ताकि बच्चों को थोड़ी हेल्प मिल सके। तो इसलिए हमारी कभी दिन में वीडियो नहीं भी आ पाती है तो उसके लिए भी आप हमारी प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारे चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली कोई भी हमारी न्यू वीडियो की अपडेट हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। सोशल मीडिया के डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करने के लिए आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड, आप वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हो। हमारे चैनल की प्ले लिस्ट आपको फाउंड कर सकते हो, वहाँ पे आपको Indian economy, economics for JKSSB finance contestant और भी अदर एग्जाम के टॉपिक रिलेटेड आपको मिल जाएंगे। जीके विद स्पेशल रेफरेंस टू अभी तक फोर्टी प्लस वीडियोस हमारी वहाँ पे हो चुकी हैं, तो आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हो। तो आने वाला जो हमारा अपकमिंग डेज में आपका सेक्शनल आने वाला है कंप्यूटर पर, कंप्यूटर पे दस क्वेश्चन आपके होंगे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के लिए। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है विच, इसे वन लिखना था, ठीक है। Which one of the following place is unlikely to be affected by cyclone. Cyclone के बारे में आपने पढ़ा होगा, अगर आपने थ्योरेटिकल पार्ट्स पढ़े हैं climate of india के, क्योंकि हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं MCQs पे, ठीक है, क्योंकि कुछ चीज़ें आपको जो आपको क्लियर नहीं हुई हैं थियोरेटिकल पार्ट से वो आपको क्लियर हो जाएंगी यहाँ से, ठीक है। इसमें से बोला साइक्लोन क्या होते हैं। साइक्लोन्स आपको पता है इस तरह से होते हैं, जो इस तरह से, ठीक है। तो बोल रहा है कि कौन सा ऐसा प्लेस है जिसको अनलाइकली अफेक्ट करता है साइक्लोन, तो इसका जो राइट ऑप्शन है मैं आपको बता दूं वो है चेन्नई आपका, ठीक है। चेन्नई को, चेन्नई किसकी क्या वो है, तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई। उसके बाद मैंगलोर, पुरी, अमृतसर। पुरी आपको पता है उड़ीसा क्या बात कर रहा है, उड़ीसा तो नहीं है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, which of the cyclones did not touch the eastern coast of India. इनमें से कौन सा एक साइक्लोन्स है, डिफरेंट डिफरेंट साइक्लोन्स के नेम है, तो ये बहुत ही डिटेल में क्वेश्चन बन जाते हैं। फिर कौन सा साइक्लोन ऐसा है जो ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया को टच नहीं करता, यानी कि ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया किस तरह से, मैप आपका इस तरह से होगा, ठीक है। ईस्ट कोस्ट कौन सा आ गया आपका, ये आपके आ गया वेस्ट और ये आपके आपका ईस्ट, इसको टच नहीं करता, इस कोस्ट को टच नहीं करता, तो वो है आपका हेलन कोस्ट। हेलन किसको टच करता है सर, ये आंध्र प्रदेश को करता है, ठीक है। लहर भी आपका आंध्र प्रदेश को करता है, ठीक है। हुडहुड है जो आपका, ये आपका उड़ीसा को करता है, ठीक है। चलिए उसके बाद बोल रहा है कि rain caused by thunderstorm during the hot weather mid March to June Karnataka is called. इसको क्या बोलते हैं? जो रेन्स होती हैं caused by thunderstorm during the hot weather season होती हैं कर्नाटका में, इसको क्या बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है काल बैसाखी। काल बैसाखी, स्पेलिंग गलत हो गई है, इसको याद रखना, काल बैसाखी के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, recently a cyclone storm in hit the east coast of India, name this. Recently एक साइक्लोन सा हुआ है जिसने ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया को हिट किया है, क्या उस स्टॉर्म, उस जो साइक्लोन की स्टॉर्म का नाम क्या है? क्या वो फैलिन है, राउनू है, हुडहुड है या माडी है? तो जो इसका राइट ऑप्शन है वो आपको ऑप्शन सी है, हुडहुड जो है उसने रिसेंटली हिट किया है किसको? ईस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया को, जिसका नाम ही खुडखुड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, which one of the following places has the lowest rainfall during the south most. इनमें से जो कौन सा एक ऐसा प्लेसेस है यहाँ पे रेनफॉल बड़ी कम होती है during the south west monsoon, तो कौन हो सकता है वो आपका? वो आपका है तमिलनाडु, तमिलनाडु, ठीक है, चेन्नई में। यहाँ पे जो नॉर्थ ईस्ट जो मानसून होते हैं ना, उनका बड़ा प्रकोप है, उनकी जहाँ पे हैवी हैवी रिसीव्स। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन सा ऐसा प्लेस है जो हाईएस्ट रेनफॉल रिसीव्स करता है at the time of north east monsoon के टाइम पे, वो है आपका तमिलनाडु, ठीक है। Driest part of India, driest part of India कौन सा है? वेस्टर्न राजस्थान है, जे एंड के है, गुजरात है या फिर मध्य प्रदेश है? इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका वेस्टर्न राजस्थान है, ठीक है। What is mango shower? Mango shower क्या है? Showers of mangoes, winter rain, pre monsoon rain in north east Bihar में। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका सी है, जो ये प्री मानसून रेन होती है जो north east Bihar. Important question कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, फाइव स्टार लगा लो उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one of the region receive the rainfall during the north easterly monsoon, मैंने बताया अभी तमिलनाडु, ठीक है। Which of the following state receive the rainfall due to western disturbance? Western disturbance के कारण कौन सी ऐसी जो स्टेट है वो रिसीव करती है रेनफॉल, वो करती है आपकी पंजाब, ठीक है, Punjab is the right option. Last question है, monsoon responsible for rains Jharkhand is, कौन से मानसून रिस्पॉन्सिबल रहते हैं जो झारखंड में रेनफॉल होती है? तो सिंपल सी बात है वो आपकी रहती है साउथ वेस्ट मानसून। अब मैं आपको बताता हूँ सर ऐसे कैसे पता चलेगा। देखिए जो इंडिया का मैप है ना, उसको क्लाइमेट वाला मैप, उसको अपने जहन में, अपने माइंड में बैठा दो, कौन सी स्टेट कहाँ कहाँ पे है, क्योंकि आपको फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया तो पढ़नी है, चाहे आप एस सी की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर एफ ए की कर रहे हैं, ठीक है, एस आई की या फिर एफ ए की।
तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको मैप है जो उसका एक प्रिंट आउट निकाल के रख दो, उसको अपने माइंड में बिठा दो कौन सी स्टेट कहाँ पे है और कहाँ कहाँ पे साउथ वेस्ट मानसून है उनका प्रकोप होगा और कहाँ कहाँ पे नॉर्थ ईस्ट मानसून का इफेक्ट होगा, और किससे कहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है कहाँ पे नहीं होती, ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। तो रखते हैं गाइस इस वीडियो में बस इतना ही, दस क्वेश्चन थे। आई होप आपको अच्छे लगे, अच्छे लगे तो लाइक को शेयर करना ही है, कमेंट भी करना है, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दो। तो okay guys, bye bye, take care. और आज का हमारा शेड्यूल है जो वीडियोस अपलोड करने का वो है आपका आएगा फर्स्ट लेक्चर आया climate of india पर, सेकंड हमने सोचा है सेकंड क्लाइमेट सेकंड जो होगा अराउंड तीन बजे तक आपको प्रोवाइड कर दिया जाए जे एंड के हिस्ट्री पर, और शाम को छः बजे तक थर्ड जो लेक्चर होगा हमारा वो ट्राई करेंगे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के ऊपर, कंप्यूटर डिवाइसेस के बारे में। और लास्ट जो लेक्चर होगा फोर्थ लेक्चर वो रात को नौ बजे, वो किस पे होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे इकोनॉमिक्स के लिए, एफ ए के लिए, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का दो हज़ार अठारह का जो टीचर का पेपर था उसमें जो क्वेश्चंस आए थे वो पूरे लेके आएंगे और सिलेबस भी। So okay guys, bye bye, take care to all of you.